हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे बचे हुए चावल से बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता जो कि बड़ों से लेकर बच्चों को बहुत पसंद आएगा। तो दोस्तों चलिए हम बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इस बरसात के मौसम में अगर आपके पास चावल बच गई हो तो ये नाश्ता ज़रूर बनाइएगा। तो दोस्तों ये देख सकते हैं एकदम से क्रिस्पी करारा और मज़ेदार नाश्ता हमारा बनके तैयार हो गया है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए हमने एक कटोरी चावल हमारा बच गया था सुबह का, तो हमने सोचा कि इसका एक चटपटा नाश्ता बनाए ताकि सबको बहुत पसंद आए। तो इसे मिक्सी जार में डाल लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा दो तीन टेबल स्पून पानी डालेंगे और इसे हम पीस लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके से, और इसे एक बर्तन में हम निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरीके से हमें इसे पीसना है और इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो हम इसमें सूजी ऐड कर रहे हैं। तो एक चम्मच हमने सूजी ली है, एक बड़ी चम्मच, और एक बारीक कटी हुई प्याज, तीन हरी मिर्च ली हुई है और एक मैगी मसाला का सैसे लिया हुआ है। और हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे और एक चौथाई चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन पाचन का काम करता है। और जीरा डालेंगे, भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे दोस्तों आधा चम्मच, और एक चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए, और आधा चम्मच डालेंगे चाट मसाला, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। इन सारे चीज़ों को आपस में मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो सूजी से हमारा नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनता है दोस्तों। और इसमें हम डाल देते हैं कस्तूरी मेथी। तो दोस्तों अगर आपके पास धनिया की पत्ती है तो आप धनिया की पत्ती भी डाल सकते हैं। तो चलिए इन सारी चीज़ को मिक्स करके पकौड़े की तरह से हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी। तो इस तरीके से हम पकौड़े की तरह इसे एक बार में जितना कढ़ाई में उतना डाल देंगे और इसे हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों बहुत ही आसान है और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो ये देखिए उलट पुलट कर क्रिस्पी होने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों देखने में कितना सुंदर लग रहा है, तो खाने में तो और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो ये फ्राई हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये कैसी बनी है। तो ये देखिए कितनी स्वादिष्ट पकौड़े बनके तैयार हो गई है। तो हम आपको इसे तोड़ के दिखा देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया क्रिस्पी करारा पकौड़ा हमारा बनके तैयार हो गया है। तो इसे एंजॉय करिए दोस्तों। धन्यवाद।